Hey guys, how are you all? I hope you all are fine and I welcome you all in this new lesson. तो सीरीज़ में दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं इंग्लिश अच्छी कैसे बोली जाए, क्या तरीका है अच्छी इंग्लिश बोलने का। तो आज हम बात करेंगे Can के बारे में, आखिर Can को हम लोग कैसे बोल सकते हैं, ऐसा क्या मेथड है जिससे लोग Can इतना ईजिली बोल पाते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। Before I start this video, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में आप लोग बेल आइकन दबा देना, जिससे फर्दर अगर मैं कोई नया वीडियो ऐड करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देखिए, Can के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए Can है क्या। जैसे मैं अगर लिखता हूँ गो, तो आप बताएंगे गो एक वर्ब है। उसी तरीके से Can क्या चीज़ है, अगर आपको पता है तो वीडियो पॉज करके अभी बताइए, मैं बताता हूँ आपको। देखिए, Can जो होता है वो होता है modal verb. What is can? Can is a modal verb. इसके अलावा और भी मॉडल वर्ब होते हैं, जैसे कि could, would, may, might, need. उनमें से एक हमारा होता है Can. अब ये तो पता चल गया Can क्या होता है। अब हम लोग Can को यूज़ कब करते हैं? देखिए, Can के तीन यूज़ हैं। सबसे पहला और सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है वो होता है whenever you want to talk about the ability of somebody, मतलब किसी के कोई काम करने की क्षमता, कैपेसिटी और एबिलिटी की अगर हम बात करते हैं। The second use is whenever you make a request. किसी से आप रिक्वेस्ट करते हो, लेकिन ये जो रिक्वेस्ट है ये रिक्वेस्ट होनी चाहिए इनफॉर्मल, फॉर्मल रिक्वेस्ट नहीं, इनफॉर्मल रिक्वेस्ट आप किसी से करते हैं, right. And the third use is whenever you want to talk about और कंफर्म समथिंग। लेकिन मेनली हम लोग Can का जो यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं एबिलिटी के लिए, अपनी क्षमता को बताने के लिए, और क्षमता नहीं है तो मना करने के लिए, और सामने वाले की क्षमता को पूछने के लिए। ये दो बात आपको समझ में आ गई। Can एक मॉडल वर्ब है और Can का यूज़ हम लोग एबिलिटी के लिए करते हैं। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है, this is true for all the modal verb. जब भी कोई मॉडल वर्ब आएगी तो उसके बाद आप हमेशा जो वर्ब है उसकी फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे। तो Can के बाद हमेशा आपको फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी है। I am repeating again, can is a modal verb, we use mainly can to show our ability, and third is after can we always use first form. अब इसी के बेस पर हम लोग सेंटेंस बनाते हैं। आपको पता है there are three types of sentences basically as far as spoken English is concern. Positive, affirmative sentence, negative and interrogative. Interrogative में भी कौन सा हम लोग बात करेंगे, कंफर्मेशन टाइप के, जिसमें हम लोग कंफर्म करते हैं, we get the answer yes और no. Let us understand this one by one. मान लीजिए मुझे अपनी कैपेसिटी किसी को बतानी है कि मेरी ये कैपेसिटी है, तो मैं बोलूँगा आई, उसके बाद मैं लिखूंगा Can, और उसके बाद मैं लिखूंगा उस काम का नाम। जैसे मेरी कैपेसिटी है मैं दौड़ सकता हूँ, तो बोलूँगा I can run, यहाँ पर रन आ जाएगा। अगर मेरी वो कैपेसिटी नहीं है तो बोलूँगा I can not. बहुत ही सिंपल तरीके से बता रहा हूँ आपको, I can not run.
यही बात है, अगर किसी भी पर्सन के लिए करनी, मान लीजिए आपको ही के लिए बोलना है तो आप बोल देंगे he can run, you can run, they can run, we can not run, he can not run. तो चाहे आपका डूअर कोई भी हो, चाहे आपका सब्जेक्ट कोई भी हो, रूल सबके लिए सेम है। सब्जेक्ट, उसके बाद कैन और उसके बाद वो काम। अब यहाँ पर आप कोई भी काम पुट कर सकते हैं, आपको कंसेप्ट समझ में आ गया। जैसे मान लीजिए मैंने लिया प्ले गिटार। अब जैसे मेरे से आप पूछेंगे क्या आपको गिटार आता है, तो मैं बोलूंगा I can not play guitar, I can not, और यहां पर आ जाएगा प्ले गिटार, राइट। और अगर कोई कर सकता तो बोलेगा yes I can play guitar. आप में से कितने लोग गिटार प्ले कर सकते हैं, let me know in the comment section below. तो इस तरह से आप पॉजिटिव बना सकते हैं, I can, he can, you can, और नेगेटिव बना सकते हैं। क्या हम लोग किसी सामने वाले से पूछ भी सकते हैं कि उसकी क्षमता क्या-क्या है? बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप कैन सबसे पहले ले आएंगे, उसके बाद जिस पर्सन से आपको पूछना है उस सब्जेक्ट का नाम आप ले आएंगे, आई, यू, ही, सी, वैसे खुद से कभी नहीं पूछते। और उसके बाद जो काम पूछना है वो ले आएंगे आप। जैसे मान लीजिए मुझे आपसे पूछना है क्या आप फ्रेंच बोल सकते हो, तो मैं पूछूंगा Can you French, तो फ्रेंच होता है और बोलना होता है speak, can you speak French. अब मैंने आपसे पूछा Can you speak French, अब आपके दो आंसर आएंगे, या तो हाँ I can speak, या फिर ना I can not speak, right. तो इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हैं, I can और I can not. अब यहां मैंने you use किया है, but you can use anything. आपको यहां पर यू नहीं यूज करना तो आप यू को हटा दो, ही कर दो। Can he speak French, he can speak French, he can not speak French. जो बातें मैंने आपको बताई हैं ये एबिलिटी के लिए है। हम कई बार कैन से कुछ कंफर्म भी कर लेते हैं। जैसे आपने कहीं, अगर आप कहीं बाहर जाते हो आपने देखा होगा लिखा होता है can I help you, can I help you. अभी can I help you क्या है? They are offering help. तो जब हम हेल्प को ऑफर करते हैं तब भी हम लोग कैन का यूज कर लेते हैं, कर सकते हैं। तो this is the use of can. I hope आपको समझ में आया होगा। आप इजीली बना पाएंगे, पूछ पाएंगे किससे, किसी की भी capacity, can you, can he, can they, and then वो काम। अब आपको छोटा सा काम देता हूँ, देखते हैं कितनों को समझ में आया है। मैं यहाँ आपके लिए एक वर्ड लिख रहा हूँ, आपको कैन से सेंटेंस बनाने, पूछना है, आंसर देना है, पॉजिटिव आंसर देना है, नेगेटिव, राइट। सेंटेंस बहुत सिंपल है, speak English. Let us see कितने लोग बना पाते हैं कमेंट सेक्शन में और देखते हैं कितनों को कैन को समझ में आया है। तो that is all about this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आपको वीडियो को लाइक करना है। अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा कंटेंट फ्री है, शुरू से ही फ्री है और आगे भी फ्री रहेगा। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इंग्लिश स्पीकिंग में तो आप डेफिनेटली मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। तो that is all about this video. Thank you so much for watching. Take care, bye bye.